Good afternoon friends, आज हम लोग सीखेंगे subject और predicate क्या होता है Subject हमारा पहले तो जानले की दो तरीके के होते हैं Singular subject and plural subject Singular subject में आता है He, She, It He हम लोग किसी लड़के के लिए यूज़ करते हैं She किसी लड़की के लिए यूज़ करते हैं और इट हम लोग एनिमल्स के लिए यूज़ करते हैं और नॉन लिडिंग जिन के लिए यूज़ करते हैं मतलब की करता Subject मतलब करता Doer जो काम कर रहा है ठीक है? काम किसके दौारा हो रहा है जिसके दौारा होगा वो हमारा subject होगा और काम व्यक्ति के दौारा होता है ठी, शी, इट Singular subject Plural subject है आई, यू, वी, दी इसको आप learn कर ले ताकि आपको अपने sentence में subject को पैचानने में असानी हो जाए चलिए देखते हैं इसी की कुछ sentences She does not complete her homework इसमें जो हमारा she है वो हमारा subject है और does not complete her homework हमारा pedigate है She does not complete her homework वो अपना होगा पूरा नहीं करती है She की जगे पे किसी लड़की का नाम भी हो सकता है Sheena, Gita, Meena, Tina, कुछ भी और हम इसको She भी कर सकते चाहे She लिखा हो चाहे किसी का नाम लिखा हो वो हमारा subject में ही आएगा Next He plays football He हमारा subject है Plays football हमारा dedicated है He plays football वो football खेलता है The cow give us milk It eats grass गाए हमें क्या देती है दूद देती है और वो घास काती है ठीक है एक जगे पे हमने इसको The cow यूज करा है दूसरी जगे पे It यूज करा है और ये दोनों ही हमारे sentence में subject होंगे Next I like ice cream मुझे ice cream पसंद है इसमें जो हमारा I है वो हमारा subject है Like ice cream हमारा predicate है subject के बाद इतना भी हमारा sentence बचेगा वो हमारा predicate हो जाएगा You look fabulous तुम शांदार दिखती हो You हमारा subject है Look fabulous हमारा predicate है We go to school together हम साथ साथ school जाते हैं हम वी तो subject हो गया Go to school together हमारा predicate हो गया They do not play football We लोग football नहीं खेलते हैं They जो है यह हमारा subject हो गया Do not play football हमारा predicate हो गया They do not play football We लोग football नहीं खेलते हैं यह दियाज की हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगी हो तो please like it, share it and please do not forget to subscribe it Till then, take care